आप सभी का स्वागत है। आज हम Optics selection number two start करने जा रहे हैं, जिसमें कि हम संपोषी व्यतिकरण, विनाशी व्यतिकरण, कला संबद्ध स्रोत के बारे में पढ़ेंगे। तो इससे पहले हमने लेक्चर नंबर वन में आपके लिए व्यतिकरण को पढ़ाया था। व्यतिकरण में हमने देखा था कि प्रकाश की ये एक घटना होती है, उसके बाद यह अध्यारोपण के सिद्धांत पर कार्य करती है। जब दो या दो से अधिक तरंगे समान आयाम तथा समान आकृति की होने के बाद, ठीक है, समान आयाम की होंगी और समान आकृति की होंगी, दो या दो से अधिक तरंगे एक ही दिशा में होकर संचरित होकर अध्यारोपित हो जाती हैं, तो हमको प्रकाश की तीव्रता कहीं पर अधिक प्राप्त होती है और कहीं हमको न्यूनतम प्राप्त होती है। इसी घटना को हम व्यतिकरण की घटना कहते हैं। इसके बाद हमने मानक समीकरण देखा था, एक वाई बराबर क्या देखा था, वाई बराबर A one A sine omega T minus K X plus phi, ठीक है। एक बार मैं लिख देता हूँ जो मानक समीकरण हमने चेक किया था कि वाई बराबर होता है A sine omega T minus K X plus phi, ये हमने पढ़ा था। इसके बाद हम देखते हैं कि मानक समीकरण पढ़ने के बाद हमने अध्यारोपण का सिद्धांत लगाया था, दो इक्वेशन प्राप्त हुई थी, वाई बराबर Y one plus Y two add कर दिया। उसके बाद हमने sine A minus B cos A minus B ये सब फॉर्मूले यूज किए सिंपल से, और हमने एक समीकरण प्राप्त कर लिया था लास्ट वाला। उसके बाद हमने पथांतर देखा था कि पथांतर के माध्यम से हमने क्या किया था, संपोषी व्यतिकरण और विनाशी व्यतिकरण को समझते हैं। अब क्या होता है, पथांतर के आधार पर दो प्रकार का व्यतिकरण होता है, एक तो संपोषी व्यतिकरण होता है, एक विनाशी व्यतिकरण होता है। तो वही बात करने जा रहे हैं संपोषी व्यतिकरण की, जैसा कि मैंने कल आपको थोड़ा सा बताया था इसके बारे में कि वह व्यतिकरण जिसमें प्रकाश की तीव्रता अधिकतम प्राप्त हो जाए, ठीक है, अधिकतम प्राप्त हो जाए, अर्थात दीप्त या प्रदीप्त, दीप्त कह लो या प्रदीप्त कह लो, बात एक ही है, फ्रिंज का निर्माण हो जाए चमकीली फ्रिंजों का, तो संपोषी व्यतिकरण कहलाता है। संपोषी व्यतिकरण में तरंगों के मध्य जो पथांतर है उसको हम डेल्टा बराबर एन लैम्बडा के माध्यम से परिभाषित करते हैं। तो नाउ अब क्या करते हैं, देखिए कॉस के डेल्टा बराबर cos two pi upon lambda multiply N lambda, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद क्या है, कॉस के डेल्टा बराबर कॉस टू पाई एन, क्योंकि कॉस टू पाई एन बराबर क्या होता है, plus one value find out प्राप्त होती है हमको। देखिए ये वाला, देखिए आप फॉर्मूला, ये तो मैंने कल वाली इक्वेशन से आपका लिखा है, कॉस के डेल्टा बराबर cos two pi upon lambda dot N lambda, ठीक है, के बराबर टू पाई अपॉन लैम्बडा लिखते हो ना, सिंपल सा टू पाई अपॉन लैम्बडा, ये तो के की जगह रखा है, और डेल्टा की जगह हमने पुट किया है एन लैम्बडा इस वाली इक्वेशन में, ठीक है, पथांतर की इक्वेशन है। तो भाई साहब लैम्बडा से लैम्बडा कैंसिल हो गया, टू पाई एन आ गया, और टू पाई एन की वैल्यू हमको पता है क्या होती है, प्लस वन होती है।
आगे चलते हैं। तो कॉस के डेल्टा जो आया था वो प्लस वन आ गया, तो समीकरण जो अपने पास आठ है उसमें मान रखेंगे। समीकरण आठ क्या था? आठ हमारा था कि आई मैक्सिमम बराबर I one plus I two under root में two I one I two cos k delta, यही था। कॉस के डेल्टा की जगह हमने प्लस वन रख दी वैल्यू ये वाली। उसके बाद हम देखते हैं कि I one I two two under root में I one I to किसका फार्मूला होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो इसको कर देते हैं आई मैक्सिमम बराबर अंडर रूट में I one plus under root में आई टू का स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद चूंकि हमने माना I one बराबर आई टू बराबर आई नॉट, मतलब मैक्सिमम, मैक्सिमम केस हम फाइंड आउट कर रहे हैं, क्योंकि हमने क्या पढ़ा था अभी कि संपोषी व्यतिकरण में हमको प्रकाश की तीव्रता क्या लेनी है, अधिकतम लेनी है। तो अधिकतम के लिए आई नॉट मान लिया हमने, आई नॉट क्या होती है, मैक्सिमम पीक पॉइंट तक ले लिया। तो आई मैक्सिमम हमको टू अंडर रूट में आई नॉट का स्क्वायर, जिसको कि हम होल स्क्वायर को खोल लेते हैं तो हमको प्राप्त होता है आई मैक्सिमम की वैल्यू, जो प्रकाश की तीव्रता अधिकतम है वो हमको फोर आई नॉट प्राप्त हो जाती है। और समीकरण ग्यारह से क्या स्पष्ट हो जाता है कि संपोषी व्यतिकरण के लिए प्रकाश की तीव्रता का मान अधिकतम प्राप्त होता है। उसके बाद हम देखते हैं विनाशी व्यतिकरण। ये तो आपको समझ में आ गया संपोषी वाला अधिकतम प्रकाश की तीव्रता, इसमें क्या होगी न्यूनतम प्रकाश की तीव्रता। तो देखिए वह व्यतिकरण जिसमें प्रकाश की तीव्रता न्यूनतम प्राप्त हो, अर्थात क्या हो जाए, अदीप्त, अदीप्त फ्रिंज का निर्माण हो जाए, मतलब काली फ्रिंज, ठीक है, विनाशी व्यतिकरण कहलाती है। व्यतिकरण में तरंगों के मध्य जो पतांतर रहेगा वो डेल्टा बराबर two n plus minus one lambda by two परिभाषित होता है। और वहाँ जो समीकरण था उसमें अपने पास पतांतर क्या था, कॉस के डेल्टा। कॉस के डेल्टा क्या होता है, देखिए आपको फॉर्मूला लिख देते हैं एक बार। आई बराबर क्या था, I one plus I two plus two under root में I one I to, ठीक है, और कॉस के डेल्टा यही वाला था, और कॉस के डेल्टा यही तो पतांतर है, इसमें हमने रख दिया है cos two pi upon lambda, और के की जगह टू पाई अपॉन लेमड़ा और डेल्टा की जगह two n plus minus one lambda by two, ठीक है, अदीप्त फ्रिंज के लिए, विनाशी व्यतिकरण के लिए ये वाली कंडीशन। तो कॉस के डेल्टा बराबर हो जाएगा cos two n plus minus one pi, क्योंकि लेमड़ा से लेमड़ा कैंसिल और टू से टू कैंसिल। तो उसके बाद cos two n plus minus one pi की वैल्यू होती है माइनस वन, ठीक है, तो माइनस वन हम जैसे ही रखते हैं कॉस के डेल्टा बराबर माइनस वन, समीकरण आठ में फिर दोबारा रखने पर इसको पुनः रख देंगे तो आई मिनिमम बराबर I one plus I two plus two under root में I one I two minus one, तो ये हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, A square plus B square minus two A B, ऐसा ही तो होता है। हम्म, तो चूंकि I one बराबर आई टू बराबर आई नॉट माना, ठीक है, मान लो, उसके बाद आई मिनिमम क्या हो गया, जीरो हो गया भाई साहब।
तो समीकरण चौदह से स्पष्ट है, फोर्टीन से स्पष्ट है कि ये क्या इंडिकेट करता है कि विनाशी व्यतिकरण में प्रकाश की तीव्रता शून्य प्राप्त होती है। ठीक है, दो हमको प्राप्त हो गए। विनाशी व्यतिकरण के लिए जीरो और अपना जो संपोषी व्यतिकरण है उसके लिए हमने को ज्ञात कर लिया हमने। अब देखते हैं हम, देखिए इधर आइए, ग्राफ के माध्यम से समझाया गया है। आई मिनिमम ले रखा है, देखिए ये वाला गया अपने पास एक ग्राफ बना दिया। यहाँ पर हमने क्या है, फाई के मध्य, कलाकोण के मध्य, और इधर आपने क्या डाली है, इधर इधर डाली है आपने इंटेंसिटी। अरे यार थोड़ा सा हम्म इंटेंसिटी हो और फाई कलाकोण के मध्य है, यही था रिलेशन। सबसे पहले आई मिनिमम, आई मिनिमम गए माइनस वन वाली वैल्यू से ये गए, ये हमारे पास ये डायग्राम प्राप्त हो रहा है कि इस वाले वैल्यू पर तो क्या है आई मैक्सिमम है, इस वाले वैल्यू पर क्या है यहाँ पर आई मिनिमम है, और यहाँ पर इसका डिवाइडेशन है टू का divide I naught two I naught, यहाँ पर क्या था फोर आई नॉट था ना, maximum value four I naught थी अपने पास, मिनिमम क्या थी जीरो, और मध्य वाली जो वैल्यू आएगी वो आएगी टू आई नॉट, टू का डिवाइड लग जाएगा फोर आई नॉट में। समीकरण ग्यारह बाय चौदह से स्पष्ट है कि प्रकाशिक घटना व्यतिकरण ऊर्जा संरक्षण नियम को संतुष्ट करती है। ऊर्जा संरक्षण नियम, ऊर्जा संरक्षण नियम का मतलब क्या हो गया, देखिए ग्राफ में, ग्राफ से स्पष्ट हो रहा है कि प्रकाशिक घटना ऊर्जा संरक्षण नियम को संतुष्ट करती है। कैसे करती है, देखिए कि यहाँ पर जो ऊर्जा है, ठीक है, प्रकाश की जो तीव्रता है, ऊर्जा को ना तो नष्ट किया जा सकता है ना ही उत्पन्न किया जा सकता है, ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर इसको संचरित किया जा सकता है। ठीक है, जैसे कि हमको यहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू प्राप्त हुई, उसके बाद न्यूनतम हुई, फिर मैक्सिमम हुई, फिर न्यूनतम हुई, ऐसी ही तो हो रही है। तो आगे देखते हैं, क्योंकि ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुसार ना तो ऊर्जा उत्पन्न होती है और ना ही नष्ट होती है, ऊर्जा को केवल संचरण होता है। इसी प्रकार व्यतिकरण की घटना में ऊर्जा उच्चतम तीव्रता से न्यूनतम तीव्रता बिंदुओं की ओर स्थानांतरित होती है। ये वाली बात आई अपने पास, ठीक। उसके बाद देखते हैं कि श्रेष्ठ व्यतिकरण के लिए प्रतिबंध। श्रेष्ठ व्यतिकरण, सर्वश्रेष्ठ, कैसा सर्वश्रेष्ठ है देखिए, स्थायी व्यतिकरण के लिए प्रतिबंध, श्रेष्ठ व्यतिकरण प्रेक्षित। अब देखिए आप, श्रेष्ठ व्यतिकरण प्रेक्षित करने के लिए निम्न प्रतिबंध होते हैं। पहला प्रतिबंध की हम बात कर लेते हैं, अध्यारोपित तरंगों का आयाम लगभग समान होना चाहिए, जो कि मैंने आयाम बताया था वो समान होना चाहिए। तरंगों का संचरण एक ही दिशा में होना चाहिए, ये भी बात बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद अपने को है तरंगों की आवृत्ति बात तरंग दैर्ध्य लगभग समान होनी चाहिए। ये तीन बात तो हो गई। चौथी बात है तरंगों के मध्य कलांतर, तरंगों के मध्य कलांतर का मान अति अल्प होना चाहिए। जो अपने पास कलांतर था ना, कलाकोण, वो क्या होना चाहिए, कम।
होना चाहिए, अति अल्प होना चाहिए। और श्रेष्ठ व्यतिकरण के लिए तरंगों का ध्रुवण नहीं होना चाहिए, मतलब ध्रुवित नहीं हो जाए, श्रेष्ठ व्यतिकरण के तरंगों का ध्रुवण नहीं होना चाहिए, पोलराइजेशन। और यदि ध्रुवित तरंग है तो ध्रुवण तल भी समान होना चाहिए। ये भाई ये श्रेष्ठ व्यतिकरण की थोड़ी सी कंडीशन है, ये आपको पढ़ के जानी है थोड़ी सी, ठीक है। उसके बाद हम देख लेते हैं प्रकाश स्रोत। बात करते हैं प्रकाश स्रोत की, जिसमें कि कला संबद्ध और कला असंबद्ध स्रोत के बारे में पढ़ेंगे। प्रकाश स्रोत क्या होता है? प्रकाश स्रोत जिससे प्रकाश तरंगे ऊर्जा के रूप में उत्सर्जित हो, ऐसा स्रोत है जिससे कि प्रकाश तरंगे ऊर्जा के रूप में उत्सर्जित हों, प्रकाश स्रोत कहलाता है। तरंगों के उत्सर्जन के आधार पर प्रकाश स्रोत दो प्रकार के होते हैं। पहला हम बात करते हैं कला संबद्ध स्रोत की और दूसरे हम बात करते हैं कला असंबद्ध स्रोत की। एक तो मोनोक्रोमेटिक लाइट हो गई, कला संबद्ध हो गई, ठीक है, ऐसा हम देख लेते हैं, एक वर्णीय है। कला संबद्ध स्रोत की, प्रकाश स्रोत की हम बात करते हैं तो देखिए स्क्रीन पे, वह प्रकाश स्रोत जिससे उत्सर्जित प्रकाश की तरंगों के मध्य कलांतर समय के सापेक्ष नियत, मतलब जैसे जैसे समय जा रहा है तो अपना जो कलांतर है ना वो नियत है, कांस्टेंट है, कला संबद्ध प्रकाश स्रोत कहलाता है। मतलब समय की इस पे क्या है, निर्भरता, डिपेंडेंसी नहीं है, ठीक है, मतलब समय के साथ साथ ये क्या है, नियत जा रहा है। कला संबद्ध प्रकाश स्रोत के द्वारा व्यतिकरण श्रेष्ठ प्राप्त होता है। पहली बात तो क्या है, श्रेष्ठ प्राप्त कब होगा, जब कला संबद्ध प्रकाश स्रोत के द्वारा व्यतिकरण श्रेष्ठ प्राप्त होगा। अर्थात यदि व्यतिकरण की घटना की कला संबद्ध प्रकाश स्रोत के द्वारा प्रेक्षित किया जाता है तो वो दीप्त व अदीप्त फ्रिंज स्पष्ट प्रेक्षित होती है, जो कि श्रेष्ठ व्यतिकरण का परिणाम है, रिजल्टेंट है। एक वर्णीय प्रकाश स्रोत, मैंने बताया था मोनोक्रोमेटिक लाइट के बारे में बताया था, एक वर्णीय प्रकाश स्रोत के बारे में बताया था कि कला संबद्ध प्रकाश स्रोत का उदाहरण होता है, होते हैं। दूसरा है कला असंबद्ध स्रोत प्रकाश स्रोत। पहला आपको समझ में आ गया ना, जिसमें हमको क्या करना था, श्रेष्ठ इस पे फॉलो करेगा ये श्रेष्ठ व्यतिकरण पर। दूसरा हमारा है, हमारा है कला असंबद्ध प्रकाश स्रोत। वह प्रकाश स्रोत जिसमें उपस्थित प्रकाश की तीव्रता के मध्य कलांतर समय के सापेक्ष परिवर्तित हो, मतलब जैसे जैसे समय बदल रहा है वैसे वैसे प्रकाश के तीव्रता के मध्य जो कलांतर है वो भी चेंज हो रहा है, चेंजेबल है। तो कला असंबद्ध प्रकाश स्रोत कहलाते हैं। प्रकृति में अस्तित्व या विद्यमान प्रकाश स्रोत कला असंबद्ध प्रकाश स्रोत है। जो भी मतलब प्रकृति में हमको, नेचर में हमको जो भी नन पे प्रकाश स्रोत दिखाई देते हैं वो सभी क्या होते हैं, कला असंबद्ध प्रकाश स्रोत होते हैं ज़्यादातर। प्रकाश स्रोत के इस गुण को रासायनिक प्रभाव के द्वारा भी समझाया जा सकता है। देखिए भाई, केमिकल में देख लेते हैं पहले रसायन भौतिकी, ठीक है, रसायन भौतिकी में अनुसार जब इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित अवस्था, उत्तेजित अवस्था में होता है, एक्साइटेड स्टेट में है भाई, तो उत्तेजित अवस्था में होता है तो वह अस्थायी प्रवृत्ति को प्रसिद्ध करता है, मतलब अनस्टेबल प्रवृत्ति को उनको नेचर को शो करता है। इसलिए वह स्थायित्व क्षेत्र में आने के लिए ऊर्जा का उत्सर्जन करता है। अर्थात जब इलेक्ट्रॉन उत्तेजित अवस्था में आते हैं, उत्तेजित एक्साइटेशन नन पे स्टेट में पहुंच जाते हैं तो फोटोन के रूप में ऊर्जा उत्सर्जित करता है। ठीक है, ये हो गया। यदि यह उत्सर्जित ऊर्जा दृश्य का कार्य करे, विजुअल रीजन का कार्य करे, तो यह प्रकाश कहलाती है। यह क्या कहलाती है? लाइट कहलाती है, प्रकाश कहलाती है। और यह नन पे संपूर्ण प्रक्रिया प्रकाश का उत्पादन कहलाता है कि प्रकाश का उत्पादन कैसे किया जाता है। ओके, और यह संपूर्ण प्रक्रिया प्रकाश का उत्पादन कहलाती है। इलेक्ट्रॉन के लिए संक्रमण काल कितना होता है? दस की घात माइनस आठ सेकेंड होता है। अतः स्पष्ट है कि प्रकाश स्रोत में करोड़ों इलेक्ट्रॉन एक साथ संक्रमण करते हैं, करोड़ों इलेक्ट्रॉन एक साथ संक्रमण करते हैं और इस संक्रमण के द्वारा जो प्रकाश तरंगें परिभाषित होती है उनके मध्य जो कलांतर है वो उपस्थित होता है, जो कि समय के सापेक्ष परिवर्तित होता है, जभी तो वो कला असंबद्ध है। प्रकाश का यह गुण कला असंबद्ध प्रकाश स्रोत में उपस्थित होता है। इसलिए प्रकृति में उपस्थित सामान्यतः विद्यमान जितने भी प्रकाश स्रोत हैं वो कला असंबद्ध प्रकाश स्रोत कहलाते हैं। कला संबद्ध प्रकाश स्रोत के प्रकाशिक गुणधर्म को कला संबद्धता कहते हैं। कला संबद्ध का जो भी प्रकाशिक स्रोत के प्रकाशिक गुणधर्म रहेगा उसको हम कहेंगे कला संबद्धता। और कला असंबद्ध प्रकाश स्रोत के प्रकाशिक गुण को कला असंबद्ध प्रकाश स्रोत कहलाते हैं। उसके बाद देखते हैं कि कला संबद्ध प्रकाश स्रोत प्राप्त करने की विधि। प्रकाशिक भौतिकी में कला संबद्ध प्रकाश स्रोत प्राप्त करने की दो विधियां हैं।